नमस्ते, स्वागत है आपका Jhuma's Rasoi में। आज हम एक साग की रेसिपी बनाने जा रहे हैं जो कि बहुत ही स्पेशल है। ये स्पेशल है क्योंकि ये जो साग है ये सिर्फ असम में ही मिलता है और बाकी इंडिया के स्टेट्स में नहीं। तो बिना देरी करते हुए फटाफट इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो पहले देख लेते हैं कि Ingredients क्या-क्या चाहिए। पहले हमें चाहिए होंगे चॉप किए हुए dhekia xak, थोड़े से प्याज और थोड़े से आलू। अब एक कढ़ाई में हम करीब 2 टेबलस्पून Refined oil लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे गरम करेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। उसके बाद इसमें डाल देंगे 2 Dry Red Chilies और डाल देंगे इसमें प्याज। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे सोटे करना है जब तक कि ये ट्रांसलूसेंट हो जाए और अपना कलर चेंज कर ले इस तरह। अब इस प्याज में हम डाल देंगे कटे हुए आलू। इसमें मैंने करीब 2 आलू का यूज़ किया है। अगर आपको Ingredients की लिस्ट चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। अब इन दोनों को हम मिक्स कर लेंगे पहले और उसके बाद फ्राई करेंगे ढक के करीब 3 से 4 मिनट के लिए। इधर हमारे 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। हम थोड़ा सब्ज़ी को मिक्स कर लेंगे फिर से और उसके बाद इसमें मेन इंग्रेडिएंट जो कि dhekia xak है तो उसको डाल देंगे। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और 1 टीस्पून Haldi. अब हम सबको अच्छे से मिक्स करेंगे मीडियम फ्लेम पे। एक बार जब सब अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसको ढक के पकाएंगे करीब और 3 से 4 मिनट के लिए। 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। आप देख ही सकते हैं कि हमारा जो रेसिपी है ऑलरेडी फॉर्म ले चुका है। अब इसको फिर से 1-2 बार मिक्स करेंगे। देखिए हमारा जो साग और आलू है वो अच्छे से बॉयल हो चुका है, इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। देखिए इजीली टूट रहा है आलू, ये देखिए साग भी। हम इसको और 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे। लीजिए हो गया हमारा स्पेशल साग का रेसिपी रेडी। इसे आप दाल चावल और रोटी दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं, दोनों के साथ ही बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Ingredients के लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो चेक करना ना भूलिएगा।